नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 24 नवंबर, दिन शुक्रवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार औद्योगिक निवेश प्रोत्साहन वस्त्र एवं चर्म नीति 2022 के तहत मिलेंगी ये सहायता। बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा के OMR sheet को लेकर Atul Prasad ने किया सावधान। कर्ज लेने में बिहार का ये जिला सबसे आगे। ग्यारहवें National Penchak Silat Championship 2023 का हुआ शुभारंभ। खो गया है आधार कार्ड और याद नहीं है नंबर तो करे ये काम। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। विशेषज्ञ चिकित्सक के तीन सौ नवासी पदों पर निकली नौकरी। राज्य स्वास्थ्य सोसाइटी बिहार यानी कि एसएचएस के द्वारा विशेषज्ञ चिकित्सक के तीन सौ नवासी पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह आधिकारिक website S H S dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 6 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को किसी मान्यता प्राप्त संस्थान विश्वविद्यालय से डॉक्टर ऑफ मेडिसिन की डिग्री लेनी अनिवार्य है। वहीं इसके अलावा specialist doctor के लिए आवेदन करने वाले उम्मीदवारों की अधिकतम आयु सीमा 1 अगस्त 2023 को 55 वर्ष है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए अधिसूचना को जरूर देख लें। बिहार औद्योगिक निवेश प्रोत्साहन वस्त्र एवं चर्म नीति 2022 के तहत मिलेंगी ये सहायता। बिहार सरकार के उद्योग विभाग के द्वारा आईपीआरडी पर एक पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि बिहार औद्योगिक निवेश प्रोत्साहन वस्त्र एवं चर्म नीति 2022 के तहत क्या सहायता और अनुदान सरकार की ओर से उपलब्ध करवाए जाते हैं, जिसके तहत उद्योग लगाने पर 15% का पूंजीगत अनुदान अधिकतम 10 करोड़ रुपए, बिजली बिल में प्रति यूनिट 2 रुपए का अनुदान, हर माह प्रति वर्कर 3000 रुपए से 5000 रुपए तक वेतन मद में प्रोत्साहन राशि, निर्यात होने वाले कार्गो पर माल भाड़े 30% की प्रतिपूर्ति अधिकतम 10 लाख रुपए प्रति वर्ष, सालाना प्रति पेटेंट 10 लाख रुपए तक का अनुदान और बिहार औद्योगिक निवेश प्रोत्साहन नीति 2016 के अंतर्गत मिलने वाले सभी लाभ शामिल हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना के लिए पंजीकृत इकाइयों की संख्या 73 है। वहीं इस परियोजना की लागत तीन सौ बिरानवे दशमलव चार पाँच करोड़ रुपए है। ऐसे में अगर आप इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो इसके लिए website H T T P S colon slash slash S W C two dot Bihar dot G O V dot in slash investor dot home page पर जाकर अपना आवेदन कर सकते हैं। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे दाऊद खान किला के बारे में। दाऊद खान किला भारत के बिहार राज्य में औरंगाबाद जिले के दाऊदनगर में स्थित एक ऐतिहासिक किला है। इसका निर्माण मुगल सम्राट औरंगजेब के कमांडर इन चीफ और बिहार के तत्कालीन गवर्नर दाऊद खान कुरैशी ने करवाया था। इसे बिहार के पर्यटन विभाग के अंतर्गत मान्यता प्राप्त है।
यह किला औरंगाबाद जिला मुख्यालय से लगभग 35 किलोमीटर दूर दाऊदनगर क्षेत्र में स्थित है, जिसका नाम नवाब दाऊद खान कुरैशी के नाम पर रखा गया था। इस ऐतिहासिक किले का निर्माण बिहार के तत्कालीन गवर्नर और औरंगजेब के मुख्य सूबेदार दाऊद खान कुरैशी ने कराया था। इसका निर्माण तब शुरू किया गया जब औरंगजेब ने दाऊद खान को अंचा और मनोड़ा परगना उपहार में दिया था। इसका भूमि पूजन सोलह में हुआ था और भूमि पूजन के लगभग 10 साल बाद यह वर्ष सोलह में बनकर तैयार हुआ। ऐसी मान्यता है कि विजय प्राप्त कर लौटते समय यहाँ दाऊद खान ने रुककर कुछ दिन आराम किया और इस जगह की स्थापना की। बाद में औरंगजेब ने इस शहर को दाऊद खान को भेंट कर दिया। यहाँ पर दाऊद खान और उनके पोते अहमद खान द्वारा बनाई गई मस्जिद और सराय की झलकियां देखने को मिलती है। बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा के OMR सीट को लेकर Atul Prasad ने किया सावधान। बिहार लोक सेवा आयोग यानी कि बीपीएससी के द्वारा आयोजित की जाने वाली शिक्षक भर्ती परीक्षा चरण दो को लेकर एक तरफ जहां अभ्यर्थियों को शुल्क भुगतान करने का अंतिम मौका दिया गया है, तो वहीं दूसरी ओर अब आयोग के अध्यक्ष Atul Prasad के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर शिक्षक भर्ती परीक्षा के OMR सीट को लेकर अभ्यर्थियों को सावधान किया गया है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि टीआरई दो दशमलव शून्य OMR सीट में रोल नंबर की कोई टेक्स्ट प्रविष्टियां नहीं है। इसी प्रकार विषय संयोजनों को उनके अनुप्रयोग के अनुसार माना जाएगा, इसलिए उम्मीदवारों को सावधान रहना चाहिए क्योंकि गलत प्रविष्टियों को कंप्यूटर द्वारा अस्वीकार कर दिया जाएगा और कोई मैनुअल क्रॉस सत्यापन नहीं होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शिक्षक भर्ती परीक्षा चरण दो में लगभग एक दशमलव दो दो लाख सीटों के लिए वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें मध्य माध्यमिक और उच्च माध्यमिक वर्ग के साथ साथ प्राथमिक के सीट शामिल हैं। बता दें कि बिहार शिक्षक भर्ती का डमी OMR सीट जारी कर दिया गया है। कर्ज लेने में बिहार का ये जिला सबसे आगे। राज्य स्तरीय बैंकर समिति की रिपोर्ट के अनुसार बिहार राज्य में लोन लेने में munger, nalanda, saran, भोजपुर और jehanabad के लोग पीछे हैं, तो वहीं पूर्णिया, अररिया, पश्चिमी और पूर्वी चंपारण और kishanganj के लोग आगे हैं। बता दें कि पूर्णिया जिले की सीडी अनुपात नब्बे दशमलव एक तीन प्रतिशत है, जबकि राष्ट्रीय अनुपात अठहत्तर प्रतिशत है। यानी कि पूर्णिया के लोग लोन लेने में राष्ट्रीय औसत से भी आगे हैं। वहीं इसके अलावा अन्य जिले जहां के लोग लोन लेने में सबसे आगे हैं, उनमें अररिया का सीडी अनुपात इक्यासी दशमलव छह दो प्रतिशत, पूर्वी चंपारण का सीडी अनुपात पचहत्तर दशमलव तीन एक प्रतिशत, kishanganj का सीडी अनुपात पचहत्तर दशमलव शून्य एक प्रतिशत और पश्चिमी चंपारण का सीडी अनुपात चौहत्तर दशमलव पाँच एक प्रतिशत है। इसके अलावा अगर हम बात करें सबसे कम लोन लेने वाले जिले के बारे में, तो उसमें munger का सीडी अनुपात इकतीस दशमलव दो सात प्रतिशत है। इसके अलावा nalanda का सीडी अनुपात चालीस दशमलव तीन शून्य प्रतिशत, saran का सीडी अनुपात इकतालीस दशमलव दो चार प्रतिशत, भोजपुर का सीडी अनुपात इकतालीस दशमलव छह सात प्रतिशत और jehanabad का सीडी अनुपात बयालीस दशमलव छह तीन प्रतिशत है।
बुनियाद केंद्र में मिलती हैं ये सेवाएं। सामाजिक सुरक्षा एवं देखभाल के लिए बिहार सरकार की ओर से बुनियाद केंद्र की शुरुआत की गई थी, जिसके तहत 60 वर्ष या उससे अधिक आयु के महिला एवं पुरुष शारीरिक, मानसिक, अन्य प्रकार की दिव्यांगता से प्रभावित सभी आयु वर्ग के महिला, पुरुष और बच्चों को और 18 वर्ष से अधिक की विधवाओं को लाभ दिया जाता है। बता दें कि बुनियाद केंद्र के माध्यम से जो सेवाएं प्रदान की जाती हैं उनमें परामर्श सेवाएं, दिव्यांगता संबंधी सेवाएं, फिजियोथेरेपी सेवाएं, दुरुस्त सेवाएं, सामाजिक सुरक्षा पेंशन सेवाएं, विशेष वृद्धजन सेवा, आश्रय सेवा, नेट संबंधी सेवा और वाक एवं श्रवण संबंधी सेवाएं शामिल है। मालूम हो कि सभी सेवाएं बिल्कुल निःशुल्क उपलब्ध करवाई जाती है। बता दें कि सामाजिक सुरक्षा एवं देखभाल सेवा के लिए राज्य के सभी 101 अनुमंडलों में सुदूर क्षेत्रों के लिए मोबाइल थेरेपी वैन सेवा उपलब्ध है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए जारी किए गए हेल्पलाइन नंबर एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच छह दो छह दो पर कॉल कर संपर्क किया जा सकता है। स्कूलों के फंड को खर्च करने के लिए KK Pathak ने इतने दिनों तक का दिया समय। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के द्वारा राज्य के सभी जिलाधिकारियों को पत्र लिख छात्र कोष और विकास कोष की राशि कई माध्यमिक स्कूलों के द्वारा खर्च न किए जाने के कारण नाराजगी व्यक्त करते हुए इन राशि को खर्च करने की अंतिम मोहलत 31 जनवरी 2024 तक दी गई है और कहा गया है कि अगर तय समय पर ये राशि खर्च नहीं हो पाती है तो 15 लाख से अधिक राशि सरकारी कोष में जमा की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य के माध्यमिक स्कूलों में 1200 करोड़ की राशि पड़ी हुई है, जिसका इस्तेमाल स्कूलों को चार दीवारी, कमरों का निर्माण, शौचालय की साफ सफाई, मरम्मती, फर्नीचर खरीद, साइकिल स्टैंड आदि के निर्माण में किया जाना है। बता दें कि जिलाधिकारियों को निर्देश दिया गया है कि वह स्कूलों के प्रधानाध्यापकों को अपने स्तर से आदेश करें कि छात्र कोष और विकास कोष की राशि विभाग द्वारा चिन्हित प्राथमिकता वाले कार्य में खर्च करें। सैकड़ों लीटर शराब जब्त, दो तस्कर गिरफ्तार। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से कई कोशिश की जा रही। इसी कोशिश के तहत शराब तस्करों के खिलाफ बड़हिया पुलिस को सफलता मिली है। बता दें कि बड़हिया पुलिस के द्वारा झारखंड के गिरिडीह से शराब लेकर आ रहे एक बेलोनो नई गाड़ी जिसका रजिस्ट्रेशन नंबर जे एच एक शून्य सी के शून्य पाँच दो चार एवं बोलेरो जिसका नंबर बी आर दो छह ई सात पाँच शून्य शून्य है, उससे 30 कार्टून में से कुल दो सौ पैंसठ लीटर विदेशी शराब बरामद की गई है और साथ ही इस दौरान दो तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान मुबारक खान और राजीव शाह के रूप में की गई है। बता दें कि सभी बोतल पर फॉर सेल इन पंजाब का लेबल लगा हुआ था। इस बात की जानकारी बड़हिया थानाध्यक्ष चंदन कुमार के द्वारा दिया गया है।
ग्यारहवें National Penchak Silat Championship 2023 का हुआ शुभारंभ। 26 नवंबर तक बिहार की राजधानी patna के बिहार राज्य खेल प्राधिकरण के पाटलिपुत्र खेल परिसर में चलने वाले ग्यारहवें National Penchak Silat Championship 2023 का बीते दिन से शुरुआत हो गया है, जिसका उद्घाटन कला संस्कृति एवं युवा विभाग के मंत्री जितेंद्र कुमार राय के द्वारा किया गया। बता दें कि इस कार्यक्रम में जूनियर, सब जूनियर और प्री टीन आयु वर्ग में देश भर से आए 1200 से ज्यादा खिलाड़ी शामिल होंगे। बता दें कि इस दौरान मंत्री जितेंद्र कुमार राय के द्वारा उन खिलाड़ियों को और प्रशिक्षकों को अंग वस्त्र और स्पोर्ट्स किट देकर अभिनंदन करते हुए सम्मानित किया गया, जिन्होंने कोयम्बटूर तमिलनाडु में आयोजित अड़तीसवें नेशनल जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में पदक जीतकर बिहार का नाम रोशन करने का काम किया गया है। उन्होंने कहा कि योग्य खिलाड़ियों को नगद पुरस्कार के अलावा मेडल लाओ नौकरी पाओ योजना के तहत सरकारी नौकरी भी दी जाएगी। बिहार के खिलाड़ियों ने इस प्रतियोगिता में कुल ग्यारह पदक जीतकर राज्य को गौरवान्वित किया है। छह गोल्ड जीतने वाली Kirti को CM Nitish से मदद की आस। 28 और 29 नवंबर 2023 को न्यूजीलैंड में आयोजित पावर लिफ्टिंग खिलाड़ी Kirti राज सिंह के द्वारा छह मेडल देश के नाम किया गया था, जिसके बाद जब वो patna पहुंची थी तो उनका भव्य स्वागत किया गया था और साथ ही CM Nitish के द्वारा उन्हें मिलकर आश्वासन भी दिया गया था कि उन्हें खेलने के लिए सरकार की ओर से पूरा सपोर्ट दिया जाएगा। वहीं अब Kirti राज सिंह के द्वारा दैनिक भास्कर से बातचीत करते हुए कहा गया कि एक साल बीत गए हैं, CM Nitish की ओर से एक अधिकारी का नंबर दिया गया था जिसे कोई रिसीव नहीं करता। उनतीस अगस्त को हर खिलाड़ी को दिया जाने वाला खेल सम्मान भी मुझे नहीं दिया गया, मेरी कोई मदद नहीं की गई। ऐसे में अब मेरी सरकार से बस यही मांग है कि कुछ दिनों बाद मेरा नेशनल टीम के लिए ट्रायल होने वाला है, उसके लिए मुझे किट और डाइट उपलब्ध करवा दे। मेरी किट दो लाख पचपन हजार रुपए की आती है। उन्होंने कहा कि मैं फिर से बिहार के लिए मेडल जीत कर ला सकती हूँ, बस मुझे थोड़ा सपोर्ट चाहिए। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे पूजा मिश्रा के बारे में। पूजा मिश्रा एक भारतीय टेलीविजन अभिनेत्री, मॉडल और वीडियो जॉकी है। 2011 में TV reality show Bigg Boss 5 में आने के बाद उन्हें काफी लोकप्रियता मिली। बता दें कि पूजा मिश्रा ने अपना करियर एक मॉडल के रूप में शुरू किया और विभिन्न प्रसिद्ध ब्रांडों के साथ काम किया। वह बी फोर you पर प्रस्तावित टॉक शो जब we talk में बीजे के रूप में दिखाई दी। इसके अलावा वह बिग स्विच, बिग बॉस 5 और welcome बाजी मेहमान नवाजी की जैसे कुछ टीवी रियलिटी शो में एक प्रतियोगी के रूप में दिखाई दी है। उन्हें विभिन्न प्रसिद्ध पत्रिकाओं के कवर पर चित्रित किया गया है। वह हॉटर दैन you पुस्तक की लेखिका है जो उनके अपने जीवन पर आधारित है। वह एक फिल्म निर्माण कंपनी पूजा मिश्रा प्रोडक्शन की मालिक है। तो पूजा मिश्रा ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत अर्जुन रामपाल और ऐश्वर्या राय स्टारर फिल्म दिल का रिश्ता से डेब्यू किया था। इस फिल्म में वह साजन साजन आइटम नंबर में भी नजर आई थीं।
आईआरसीटीसी से टिकट बुक न होने पर यूजर्स के उठाए मुद्दे पर रेलवे ने दिया जवाब। बीते दिन यानी कि 23 नवंबर को आईआरसीटीसी की वेबसाइट से ऑनलाइन टिकट बुक करने में यात्रियों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा था, जिसको लेकर एक यूजर्स के द्वारा अपने सोशल मीडिया पर नाराजगी भी दिखाई गई। वहीं यूजर के इस पोस्ट पर रेलवे की ओर से जवाब दिया गया है कि तकनीकी कारणों से ई टिकट बुकिंग अस्थायी रूप से प्रभावित है, तकनीकी टीम इस पर काम कर रही है और जल्द ही बुकिंग उपलब्ध करा दी जाएगी। वहीं इसके अलावा आईआरसीटीसी की वेबसाइट पर एक मैसेज भी फ्लैश किया जा रहा था, जिसमें बताया जा रहा था कि मेंटेनेंस की वजह से ई टिकटिंग सर्विस बाधित हो गई है, आप कुछ देर बाद दोबारा ट्राई करें। अगर टिकट कैंसिल करना या टीडीआर फाइल करना है तो कस्टमर केयर नंबर एक चार छह चार छह या शून्य सात पाँच पाँच छः छः एक शून्य छः छः एक अथवा शून्य सात पाँच पाँच चार शून्य नौ शून्य छः शून्य शून्य पर कॉल कर सकते हैं। यात्री चाहे तो e tickets at the rate I R C T C dot C O dot in पर मेल भी कर सकते हैं। Patna Police ने अंतर्राज्यीय साइबर अपराधी को किया गिरफ्तार। बीते दिन Patna Police के द्वारा पत्रकार नगर थाना क्षेत्र में एटीएम और बैंकों की रेगुलर चेकिंग के दौरान एक संदिग्ध व्यक्ति को मोटा रुपया निकासी करते हुए देखने पर संदिग्ध व्यक्ति से पूछताछ कर संदेह होने पर तलाशी लेने के बाद अंतर्राज्यीय साइबर अपराधी गिरोह के एक सदस्य को गिरफ्तार कर लिया गया, जिसकी पहचान प्रिंस कुमार के रूप में की गई है, जो पश्चिम बंगाल का रहने वाला है। बता दें कि गिरफ्तार अपराधी के पास से पुलिस को पांच लाख रुपए कैश, छह स्मार्ट मोबाइल फोन, सात ब्लैंक चेक और छब्बीस एटीएम कार्ड बरामद किए गए हैं। फिलहाल पुलिस के द्वारा इस अंतर्राज्यीय साइबर अपराधी के गिरोह को अन्य सदस्यों की गिरफ्तारी के लिए प्रयास करने में जुटी है। बता दें कि इस बात की जानकारी सदर एएसपी स्वीटी सेहरावत के द्वारा दी गई है। खो गया है आधार कार्ड और याद नहीं है नंबर तो करे ये काम। आज के जीवन में आधार कार्ड हमारे लिए एक जरूरी दस्तावेज बन गया है, जिसके बिना हम सरकार के द्वारा चलाई जा रही किसी भी योजना का लाभ नहीं ले सकते और साथ ही अपने कई कामों को भी पूरा नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आज के दौर में यह हमारे लिए न केवल पहचान पत्र बनकर रह गया है, बल्कि यह हमारे जीवन को भी कई मायनों में आसान बनाता है। ऐसे में कभी ऐसा होता है कि हमारा आधार कार्ड गुम हो जाता है और हमें आधार कार्ड का नंबर भी याद नहीं रहता, तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं है, क्योंकि आप अपने आधार कार्ड को वापस पा सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले यूआईडीएआई की आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। अब आपको आधार नंबर या फिर एनरोलमेंट नंबर का विकल्प चुनना होगा। इसके बाद आपको नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी की जानकारी देनी होगी। अब सेंड ओटीपी पर क्लिक करें और मोबाइल नंबर पर आई ओटीपी को दर्ज करें। लॉगिन करने के बाद आपका Aadhaar number registered mobile number पर भेज दिया जाएगा और आप, आप आधार नंबर की मदद से आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। बिहार के तापमान में गिरावट जारी। बिहार में तापमान में दिन प्रतिदिन गिरावट देखी जा रही है। पिछले कुछ दिनों की बात करें तो राजधानी patna के साथ ही आसपास के जिलों में तापमान में गिरावट देखी गई है। खासकर kishanganj में ठंड ने लोगों को सबसे ज्यादा सताया है। पूरे प्रदेश में इन दिनों घने कोहरे की आशंका जताई गई है। वहीं बिहार के विभिन्न शहरों में वायु गुणवत्ता खराब स्थिति में है। वायु गुणवत्ता के मामले में पूर्णिया की स्थिति सबसे खराब है। मौसम विभाग की माने तो तापमान में दो से तीन डिग्री तक की गिरावट दर्ज की गई है।
इन दिनों प्रदेश में पछुआ हवा का प्रभाव बढ़ गया है, जिसके कारण तापमान में कमी देखी जा रही। मौसम विभाग की तरफ जारी अपडेट के अनुसार अगले कुछ दिनों में न्यूनतम तापमान में क्रमिक गिरावट दर्ज की जा रही है। खासकर सुबह के समय में लोगों को ज्यादा परेशानी का सामना करना पड़ रहा। विभाग की माने तो सुबह के समय में प्रदेश के उत्तरी भाग के कुछ स्थलों में हल्के से मध्यम स्तर का कुहासा एवं राज्य के शेष भागों में हल्के स्तर का कुहासा छाए रहने का पूर्वानुमान है। Madhubani के गौरवशाली इतिहास और बिहार से हो रहे पलायन पर प्रशांत किशोर का बयान। जन स्वराज के सूत्रधार प्रशांत किशोर गुरुवार को अंधराठाढ़ी प्रखंड में प्रेस वार्ता की। इस दौरान उन्होंने कहा कि Madhubani के लोग अपने गौरवशाली इतिहास पर पीठ थपथपाना बंद करें। Madhubani में मैं जब आया तो यहाँ के लोगों ने कहा कि ये विद्वानों की धरती है, लेकिन मैं कहता हूँ कि ये विद्वानों की जमीन नहीं है बल्कि मजदूरों की जमीन है। सबसे ज्यादा Madhubani sitamarhi से आपके बच्चे पलायन कर रहे हैं। विद्वानों की जमीन कभी थी, आज मजदूरों की जमीन बन गई है। इसके लिए कहीं न कहीं आप और हम सभी दोषी हैं। उन्होंने कहा कि जिन नेताओं ने इसको इस दिशा में पहुंचाया है, उन नेताओं को आपने और हमने चुनकर भेजा है। अगर आप नहीं सुधरिएगा तो यह कथा कहानी को हिस्सा बन जाएगा कि Madhubani में कभी विद्वान पैदा होते थे, अब यहाँ पर केवल मजदूर पैदा हो रहे हैं। ये दुखद स्थिति है। इसमें यही दो मत नहीं है कि ये जगह इंटेलेक्चुअल कैपिटल है। घर घर में लोगों ने पांडुलिपि लिखी है, लेकिन वो चीजें बर्बाद हो गई। अब उन्हीं घरों से पांडुलिपि नहीं लिखी जा रही, मजदूर बनकर भेजे जा रहे हैं। लोग मजदूर बनकर निकल रहे हैं। पांडुलिपि लिखने वाले, कविता लिखने वाले और इतिहास लिखने वाले लोग नहीं पैदा हो रहे हैं। जीवन की सच्चाई ये है कि आप इतिहास के लिए नहीं जाने जाते, आप लोग मजदूरों के लिए जाने जाते हैं। हर घर से यहाँ से बाहर जाकर लोग मजदूरी कर रहे हैं। ये Madhubani की भी सच्चाई है। हलाल मुद्दे पर गिरिराज के पत्र पर बिफरे ललन सिंह। हलाल सर्टिफिकेट को लेकर CM Nitish को गिरिराज सिंह के द्वारा लिखे गए पत्र पर जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के द्वारा अपनी प्रतिक्रिया दी गई है। उन्होंने कहा कि बिहार में सभी धर्म का सम्मान है और यहाँ सभी धर्म का सम्मान होते रहेगा। यहाँ सामाजिक सद्भाव हमेशा बना रहेगा। उन्होंने कहा कि गिरिराज सिंह के पास कोई काम है क्या, उन्होंने क्या पत्र लिखा है वही जाने, लेकिन बिहार में किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। बता दें कि गिरिराज सिंह के द्वारा पत्र में कहा गया है कि बिहार में अनेक खाद्य पदार्थों एवं अन्य आवश्यक सामग्रियों जैसे खाद्य तेल, नमकीन, ड्राई फ्रूट, मिठाइयों, कॉस्मेटिक दवाओं एवं मेडिकल उपकरणों का हलाल कारोबार हो रहा है, जबकि इस प्रकार की सामग्रियों के मानक से संबंधित प्रमाणन के लिए एफएसएसएआई जैसे मानक ही वैध हैं। हलाल कारोबार के अंतर्गत जिन चीजों का इस्लाम से कोई संबंध नहीं, उनका कारोबारी इस्लामीकरण हो रहा है। कुछ संस्थाएं हलाल सर्टिफिकेट देने की स्वयंभू हो गई हैं और सामान बनाने वाली कंपनियों को मोटी रकम देकर हलाल सर्टिफिकेट दे रही हैं। इस बात की आशंका निराधार नहीं है कि हलाल सर्टिफिकेशन और कारोबार के पीछे एक बड़ा षड्यंत्र है।
राजद की मीटिंग में महासचिवों से लिया गया फीडबैक। बीते दिन आरजेडी के द्वारा प्रदेश महासचिवों की बैठक की गई, जिसमें विशेष रूप में बूथ लेवल कमेटी की समीक्षा की गई और साथ ही बीएलए यानी कि ब्लॉक लेवल एजेंट हर जगह ठीक से बनाए गए हैं या नहीं, इस पर भी चर्चा की गई। बता दें कि इस बैठक में 10-10 महासचिवों का ग्रुप बनाया गया, जिनके द्वारा प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह के दिए गए निर्देश के अनुसार अलग अलग कमरे में बैठकर कागज पर अपने अपने क्षेत्र से फीडबैक लेकर उसे लिखकर जमा किया गया। इन सबके अलावा इस बैठक में इस बात पर भी चर्चा की गई कि किस तरह आरजेडी सरकार में रहते हुए अपने अपने कामकाज को जनता के बीच गिनाए, उसका प्रचार प्रसार करे। बता दें कि बीते दिन हुए इस बैठक में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा भाग नहीं लिया गया था। दरअसल लालू प्रसाद यादव बीते बुधवार को रात अपने रूटीन चेकअप के लिए दिल्ली के लिए रवाना हो गए थे। CM Nitish अचानक दिल्ली के लिए हुए रवाना। बीते दिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अचानक दिल्ली के लिए रवाना हो गए, लेकिन अब तक इस बात की जानकारी सामने नहीं आई है कि वो अचानक दिल्ली क्यों पहुंचे हैं। हालांकि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार नीतीश कुमार दिल्ली अपनी आंख का चेकअप कराने के लिए गए हैं, लेकिन इसको लेकर आधिकारिक तौर पर कुछ भी नहीं कहा गया है। मालूम हो कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इससे पहले भी कई बार अपने आंख संबंधी उपचार और चेकअप के लिए दिल्ली जा चुके हैं। ऐसे में इस बार भी दिल्ली जाने का कारण यही बताया जा रहा है। लेकिन इन सबके बीच दूसरी खबर यह भी सामने आ रही है कि दिल्ली के दौरे के दौरान CM Nitish विपक्ष के कई नेताओं से भी मुलाकात कर सकते हैं, ताकि इंडिया गठबंधन को एक बार फिर से सक्रिय किया जाए। माना जा रहा है कि नीतीश कुमार वापस बिहार की राजधानी patna 25 नवंबर को आ सकते हैं। हालांकि न तो CM Nitish के दिल्ली जाने का कारण और न ही वापस लौटने की तारीख के बारे में आधिकारिक तौर पर कुछ कहा गया है।
भारत ने ऑस्ट्रेलिया को पहले टी में दो विकेट से हराया। बीते दिन भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए पहले टी मैच में सूर्य कुमार यादव की कप्तानी वाली भारतीय टीम के द्वारा दो विकेट से जीत हासिल की गई। बता दें कि टॉस जीतते हुए भारतीय टीम के द्वारा गेंदबाजी करने का फैसला लिया गया, जिसके बाद ऑस्ट्रेलियाई टीम के द्वारा 20 ओवर में तीन विकेट पर 208 रन बनाए गए, जिसका पीछा करते हुए भारतीय टीम के द्वारा 19.5 ओवर में 8 विकेट पर 209 रन बनाकर मैच में जीत हासिल कर ली गई। इस दौरान भारतीय टीम के कप्तान सूर्य कुमार यादव के द्वारा 9 चौके और 4 छक्के के साथ 42 गेंद पर 80 रन बनाए गए। वहीं ईशान किशन ने शानदार अर्धशतकीय पारी खेली। उन्होंने दो चौके और पांच छक्के की मदद से उनतालीस गेंद पर अंठावन रन बनाए। बता दें कि इस जीत के साथ ही भारत ने पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज में एक शून्य से बढ़त बना ली है।
भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। नेशनल राइफल एसोसिएशन का अठारह सौ इकहत्तर में गठन हुआ। प्रख्यात दार्शनिक श्री अरविंदो को 1926 में पूर्ण सिद्धि की प्राप्ति हुई। तमिलनाडु विधानसभा में 1986 में पहली बार एक साथ विधायकों को सदन से निष्कासित किया गया। दल बदल कानून के तहत 1988 में पहली बार लोकसभा सांसद लाल दुहोमा का अयोग्य करार दिया गया। मालेगांव बम ब्लास्ट के मामले में आरोपी साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने 2008 में एटीएस द्वारा अश्लील सीडी दिखाने का आरोप लगाया। डिप्टी कमिश्नर बनने वाले पहले हिंदुस्तानी कवासाजी जमासेद जी पेटीगड़ा का जन्म अठारह सौ सत्तर में हुआ। भारत के स्वाधीनता सेनानी तथा राजनेता छोटू राम का जन्म अठारह सौ इक्यासी में हुआ। प्रसिद्ध राजनीतिज्ञ तथा राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री का जन्म अठारह सौ निन्यानवे में हुआ। भारत के प्रमुख मुस्लिम राजनीतिज्ञों में से एक तथा बिहार, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के भूतपूर्व राज्यपाल मोहम्मद शफी कुरैशी का जन्म उन्नीस सौ उनतीस में हुआ। असम की प्रसिद्ध मुस्लिम महिला राजनीतिज्ञ तथा वहां की भूतपूर्व मुख्यमंत्री सैयदा अनवरा तैमूर का जन्म उन्नीस सौ छत्तीस में हुआ। प्रसिद्ध अभिनेता और फिल्म निर्देशक अमोल पालेकर का जन्म उन्नीस सौ चौवालीस में हुआ। सिखों के नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर का निधन सोलह सौ पचहत्तर में हुआ। हिंदी फिल्मों की मशहूर कॉमेडियन उमा देवी खत्री का निधन 2003 में हुआ। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे कौशल ऋण के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे कौशल ऋण के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि कुछ विज्ञापनों में दावा किया गया है कि उत्तर पूर्वी परिषद जापान में नर्सों के रूप में प्लेसमेंट के लिए प्रायोजन और होटल उद्योग के लिए कौशल ऋण प्रदान करेगी। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह दावा फर्जी है। एनईसी कभी भी ऐसे भर्ती अभियानों को प्रायोजित नहीं करता और कौशल ऋण प्रदान नहीं करता। व्हाट्सएप पर सिंगल चैट को ऐसे करे लॉक। व्हाट्सएप समय समय पर यूजर्स के लिए उनकी जरूरत के फीचर रोल आउट करता रहता है। पिछले दिनों इसी क्रम में व्हाट्सएप ने यूजर की प्राइवेसी के लिए चैट लॉक फीचर पेश किया था, जिसको एक्टिव करने के बाद व्हाट्सएप यूजर्स की सिंगल चैट भी लॉक हो सकती है। अगर आप भी अपने व्हाट्सएप पर सिंगल चैट को लॉक करना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे पहले अपने एंड्रॉइड या आईओएस डिवाइस पर व्हाट्सएप के लेटेस्ट वर्जन को डाउनलोड या अपडेट करें। फिर व्हाट्सएप ओपन करें और उस चैट पर जाए जिसे आप लॉक करना चाहते हैं। कॉन्टैक्ट या ग्रुप के प्रोफाइल फोटो पर क्लिक करें। डिस्पेरिंग मैसेजेस के नीचे आपको चैट लॉक फीचर दिखाई देगा, इस पर टैप कर दे। चैट लॉक फीचर को इनेबल करें और अपने फोन पासवर्ड या बायोमेट्रिक्स का इस्तेमाल करें। वहीं अगर आप लॉक चैट को एक्सेस करना चाहते हैं तो इसके लिए व्हाट्सएप खोलें और अपने होम पेज पर जाएं। सभी लॉक्ड चैट के लिए स्क्रीन पर नीचे स्वाइप करें, उस लॉक चैट पर टैप करें जिसे आप एक्सेस करना चाहते हैं। चैट को अनलॉक करने के लिए अपने फोन पासवर्ड या बायोमेट्रिक्स का इस्तेमाल करें। डीप फेक से निपटने के लिए आएंगे नए नियम। बीते दिन केंद्रीय संचार एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव के द्वारा डीप फेक के मुद्दे पर सोशल मीडिया मंचों के प्रतिनिधियों से मुलाकात की गई। इस दौरान उन्होंने कहा कि सरकार के द्वारा इससे निपटने के लिए जल्द ही नया नियम लाया जाएगा। उन्होंने कहा कि कंपनियां डीप फेक का पता लगाने, इससे निपटने, इसकी सूचना देने के तंत्र को मजबूत करने और उपयोगकर्ताओं में जागरूकता बढ़ाने जैसी स्पष्ट कार्रवाइयां करने पर सहमत हुई है। इसके साथ उन्होंने पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि हम विनियमन का मसौदा तैयार करना शुरू कर देंगे और बहुत जल्द ही हमारे पास डीप फेक से निपटने के लिए नया नियम होगा। यह मौजूदा ढांचे में संशोधन या नए नियम या नए कानून लाने के रूप में हो सकता है। डीप फेक लोकतंत्र के लिए खतरा बनकर उभरा है। उन्होंने कहा कि इस मुद्दे को लेकर हमारी अगली बैठक दिसंबर के पहले सप्ताह में होगी, जिसमें आगे की चर्चा की जाएगी और साथ ही इस पर भी चर्चा की जाएगी कि मसौदा विनियमन में और क्या शामिल किया जाना चाहिए। बीपीएससी शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के दूसरे चरण के लिए आज होगी बैठक। आज यानी कि 24 नवंबर को शाम साढ़े पांच बजे बीपीएससी शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के दूसरे चरण को लेकर एक अहम बैठक बुलाई गई है, जो कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए की जाएगी। बता दें कि आज होने वाले इस बैठक में मुख्य सचिव आमिर सुबहानी के द्वारा सभी जिलाधिकारी और पुलिस अधीक्षक के साथ सुरक्षा आदि पर विशेष चर्चा की जाएगी। इस दौरान इस बैठक में बीपीएससी के अध्यक्ष Atul Prasad भी मौजूद रहेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शिक्षक भर्ती परीक्षा चरण दो में मध्य माध्यमिक और उच्च माध्यमिक वर्ग के साथ साथ प्राथमिक के लगभग एक दशमलव दो दो लाख सीटों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। वहीं माना जा रहा है कि इसके लिए परीक्षा का आयोजन दिसंबर के दूसरे सप्ताह में किया जा सकता है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किसने भारत द्वारा लौटाई गई आईएनएस चक्र ग्यारह परमाणु हमला पनडुब्बी को खत्म करने का फैसला किया है? Option A Japan, option B Sri Lanka, option C रूस, ऑप्शन डी अमेरिका। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी रूस। अगला सवाल, हाल ही में किस देश ने दुनिया का सबसे तेज इंटरनेट लॉन्च किया है जो प्रति सेकंड एक दशमलव दो टेराबिट डेटा ट्रांसमिट करने में सक्षम है? Option A Bharat, option B चीन, option C Japan, option D America. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी चीन। अगला सवाल, राज्य के राज्यपाल को उसके पद से हटाने की शक्ति किससे प्राप्त है? ऑप्शन ए प्रधानमंत्री, ऑप्शन बी राष्ट्रपति, ऑप्शन सी भारत के गृह मंत्री, ऑप्शन डी राज्य के मुख्यमंत्री। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी राष्ट्रपति। अगला सवाल, बिहार का सबसे अधिक प्रति व्यक्ति सकल जिला घरेलू उत्पाद वाला जिला है? Option A Patna, option B nalanda, option C munger, option D Bhagalpur.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए patna. अगला सवाल, बिहार का सबसे पुराना कृषि विश्वविद्यालय निम्न में से कहाँ है? Option A samastipur Pusa, option B muzaffarpur, option C nalanda, option D Bhagalpur. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए samastipur पूसा। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारी कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है चंद्रदीप, रंजीत मिश्रा, राजकिशोर महतो, कस्तूरी शर्मा, नुन्नू गोलू कुमार, उमा शंकर, गोनर शर्मा, कुश कुमार यादव, सुरेशन कुमार, राजा कुमार, मोहम्मद फहीम, दिव्या यदुवंशी, मोहम्मद असलम, उमेश ऋषिदेव, अनवर करीम खान, सदुल्लाह पलवी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए या नहीं, और अगर मिलना चाहिए तो क्यों? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे bihar news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना, और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।